अम्श्यंति मनमुहिनी दिदी जी का क्या कहना? श्वेत वस्त्र, श्वेत कर्म, श्वेत व्यक्तित्वस्से भरपूर दिदी जी हमारे लिए हमेशा प्रेणा स्त्रोत रही जैसे दिदी जी का नाम वैसे ही गुण मन को मोहने वाली दिदी इस विश्व गगन में बहुत थोड़ी ऐसी आत्माएं होती हैं जो चमकती रहती हैं और वो ऐसी आत्माएं होती हैं जिनको परमपिता परमात्मा स्वयम याद करते हैं ऐसी सर्वत्तम आत्माओं में से दिदी थी 1963 आज से 59 वर्ष पहले में ज्यान में आई उस समय मधुबन में गए तो दिदी मिले दिदी की द्रश्टी इतनी शक्ती शाली थी तो मुझे मैसूस हुआ कि नजर से मैं तो निहाल हो गई मुरली क्लास में देखते थे बाबा मुरली सुनाते थे तो दिदी सबसे फर्स्ट बैठते थे दिदी तो इतने पक्के गौडली स्टुडेंट कि क्लास में चश्मा, डाइरी और पेंद लेकर के दिदी बैठते थे और देखा कि दिदी क्लास के बाद में राउंड लगाते थे यग्यके हर एक डिपार्टमेंट में राउंड लगाते थे, भंडारे में राउंड लगाते थे और फिर आकर के दिदी सभी के साथ सबजी काटते थे मना कर्मणा सेवा में भी दिदी अपना समय देती थी दिदी के साथ मुझे काश्मीर जाना हुआ वहां दिदी का इतना एक्क्यूरेट सारे दिन की देंग चर्या देखी अम्रुत वेली का योग, मुरली क्लास और सारी दिन चर्या बहुत एक्कूरेट और बहुत डिसिप्लिन विशेश व्यक्तियों को भी दिदी इतना सिंदर रिती से मिलते थे कि विशेश व्यक्ति वो भी क्लास में आने लगते थे रेग्यूलर दिदी सांता कुरुज सेवा केंद्र पर आई 1975 में जब खुला उसके बाद तो दिदी भोजन कर रहे थे तो मैंने देखा कि दिदी साइलेंस में भोजन करती थी तो वो भी एक प्रेणा मिली सीखा कि कैसे एक्यूरेट रहना है डिसिप्लिन में रहना है और साइलेंस में भोजन करना है एक बार नकी लेक पे हम लोग गए थे तो वहाँ पर मेरा ब्रदर भी लौकिक साथ में आया था प्रकाश नाम तो दीदी ने उसको कहा छोटी उम्रका वो था, तो दीदी कैसे गंभीर और रम्निक दोनों रूप देखा, कि गंभीर ताके समय गंभीर ता, और रम्निक ताके समय रम्निक ता, तो वो छोटी उम्रका था, तो दीदी ने बहुत अच्छा नकीले के पास एक खेल दीदी ने खेला, यहाँ पर कोईन रखा उसके और फिर ले लिया, पहले कहा कि आखे आधी बंद, आधी खुली हो, और फिर उसको कहा कि यह कोईन जो है वो नीचे गिरा दो, तो लेकिन आखे उपर करके, लेकिन वो कैसे होगा, कोईन था ही नहीं वहाँ पर, तो दिदी इतना रमनिक तासे छोटों के साथ ऐसे हो जाते थे, इतना वात्सलिय की मूर्ती थी दिदी, जो भी शिवेर पार्टियों को यहाँ से हम स्यांद्यकृत से लेकर के जाते थे, तो इतना सुन्दर उनका परिवर्तन होता था, दिदी सुनाते थे कि एक आना है, और पांच खोटे पैसे देना है, तो सुनने वाला भी बहुत चात्रक होकर के सभी सुनते थे, दिदी की मीठी और मधूर, सारी जो भी शिक्षाएं हैं, तो हमारे लिए वो बहुत प्रेणा रुब्बनी तिवरपुरुशात करने में, कि हमेशा हमें जीवन में डिसिप्लिन में रहना है, समय पर उठना, समय पर सोना, और समय पर यग्यकी सेवा करना, इसमें ही हमारी उन्नती है, इसमें ही हमारा सुधार है, और इससे ही हम सफलता पाएंगे, यही सफलता की एक कुंजी है, चाबी है, तो ये बात हमने दिदी से सिखी, और कैसे दिदी बाबा के साथ चक्र लगाती थी बाबा की अंगुली पकड़ कर तो एक बार बाबा ने दिदी को कहा कि यहां तुम अंगुली पकड़ करके चक्र लगा रही हो तो सत्युग में कृष्ण तुम्हारी अंगुली पकड़ेंगा तो ये नशा है तो इतना अच्छा लगा ये बात सुन करके तो बाबा के साथ दिदी हमेशा रहे और दिदी हमेशा कहते थे कि बाबा करन करावन हार है हम निमित है और हम निर्मान है और हम स्वयम सर्व शक्तिवान बाबा की संतान हम मास्टर सर्व शक्तिमान है तो हम मास्टर सर्व शक्तिमान है ये स्वमान दिदी का बहुत बहुत यहां से महमान को लेकर के जाते थे विशिष्ट व्यक्तियों को, तो दीदी इतना उनका ध्यान रखते थे, एक बार तो दीदी ने च्छतिस प्रकार का भूजन बनवाया था, तो दीदी जो हैं, वो सोगात देने में भी बहुती सुन्दर रिती से, और बहुत अच्छी दीदी में ये कला थी, कि जैसी व्यक्ति उसको उस अनुसार बहुत सुन्दर रिती से, दीदी डाइरी पेन और डाइरी पेन ग्यान की ओपन करके दीदी देते थे, और उनको कहते तो इतना अच्छा लगता था कि इतना प्यार से दिदी जी सौगात देते थे और जो भी आते थे उसका इतना अच्छी तरह से दिदी परवरिश करते थे ज्यान और योग से और उनका ध्यान भी बहुत रखते थे जब हम पार्टी लेकर के जाते थे तो दिदी बैट करके क्वेश्चन पूछते थी मुरली में से क्वेश्चन निकाल करके वो पूछते थे और हसाते भी थे तो उसमें ज्यान युक्त सब कुछ था तो दीदी का जीवन देख करके बहुत ऐसा लगा कि ये जीवन तो बहुत बहुत उच्च जीवन है दीदी का और हम बहुती बाते शिक्षाएं उस समय सारी सीखते थे रोयल्टी तो दीदी में बहुत बहुत थी वो तो पहले ही हमने बहुती मैसुस किया कि कैसे दीदी अंदर और बाहर कैसे दीदी की सच्चाई और सफाई है और दीदी की कहनी और दीदी की जो सोचना है तो करनी और कतनी वो दोनों दीदी का बहुत समान रहता था और हमेशा दीदी कहते थे कि स्वयम में बदलाव लाना है, हम औरों के बदलाव का न सोचे और इसमें ही हमारी स्वयम की जो है वो भलाई है संग के लिए भी दिदी हमेशा ध्यान खिचवाती थी कि हमारा संग जो है उसका हमेशा हमें बहुत ध्यान देना है कि संग हमारा कैसा है मना ज्यान की हर बात में श्रीमत पर हमें कैसे मर्यादा और नियम पे हमें हमेशा कैसे चलना है और कैसे हमें बहुत accurate चलना है तो जीवन में यह value जो है accuracy की वो तो दीदी के रग रग में थी और मैं तो दीदी के लिए कहूँगी कि दीदी जिस परिवार से थे तो महा भिनिश क्रमन दीदी का तो महा भिनिश क्रमन था और दीदी हमेशा इतना सुन्दर रिती से हमें मिलती थी कि हमें बार-बार मन होता था कि हम दीदी से मिले जाकर के दीदी की हम जाकर के द्रश्टी ले और जब भी उनको देखा मधुबन में तो दीदी जी को हमने बाबा के साथ देखा तो बहुत हमेशा अच्छा लगता था क्योंकि 63 से लेकर के 83 तक एक बार यहां पर आये बॉम्बे में लास्ट में 1983 की बात है तो उस समय मैं जब दीदी हॉस्पिटल में तबे ठीक नहीं थी तो दिखाने के लिए जा रहे थे तो मैं विशेश दादर स्टेशन पे गई और वहां पर दीदी खड़े रहे गेट के पास आकर के तो उस समय ट्रेन वन मिनिट वैसे तो स्टॉपेज था लेकिन ज्यादा खड़ी रही तो मैंने फिर दीदी को कहा ज्यान की बाते सुनाती रही तो मैंने कहा दीदी आप ब सुनाती